नमस्कार, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. सिंह राशि 1 मार्च से लेकर 7 मार्च तक, यानी कि मार्च के महीने का पहला सप्ताह आपके लिए कैसा रहने वाला है, आइए हम जानते हैं। 1 और 2 मार्च को पांचवें भाव का चंद्रमा आपको धन लाभ कराएगा। बहुत ही शुभ समय है, आकस्मिक धन लाभ होने का योग बना हुआ है। भूमि से तो लाभ होगा ही, साथ ही साथ अगर आप बिजनेस करते हैं तो यहाँ पर लाभ होने की संभावना बनी हुई है। लेकिन चंद्र और शनि मिलकर विष योग बना रहे हैं, इसलिए संतान का ध्यान रखें, संतान के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। लव रिलेशन में है तो यहाँ मनमुटाव संभव है, साथ ही मानसिक परेशानी दे सकता है ये विष योग। यात्रा के समय सावधान रहें। वैसे आप व्यापारिक यात्रा करते हैं तो धन लाभ के यह योग बने हुए हैं। आप उपाय के तौर पे रात्रि में दूध मत पिएं और सिरहाने पानी रख के एक गिलास में सोए, सुबह उठ के पौधे में डाल दें, इससे आपके मानसिक परेशानी कम होगी। अब हम बात करते हैं 2 मार्च दोपहर के बाद से लेकर 3 और 4 मार्च, यानी पूरे 2.5 दिनों तक छठे भाव का चंद्रमा धन का नुकसान करवा रहा है, इसलिए धन के लेन देन में सावधानी रखिएगा। कागजी कार्रवाई करने के पहले एक बार पढ़ लें, चोरी होने का भी भय बना हुआ है। अपने सामान का आप खुद ही ध्यान करें और धन हानि भी होती दिख रही है। भाग दौड़ बढ़ेगी, स्वास्थ्य पर ध्यान रखिएगा। विद्यार्थियों के लिए इसमें 50-50 है, आपका मन एकाग्र नहीं रहेगा, इसके लिए भी आप उपाय जरूर कीजिएगा। अब बात करते हैं 5 और 6 मार्च को सप्तम भाव का चंद्रमा धन लाभ कराएगा। पार्टनरशिप में लाभ होगा, दाम्पत्य जीवन में मधुरता आएगी, आपका आकर्षण बढ़ा रहेगा, आपकी वाणी भी प्रभावशाली बनी रहेगी। व्यापारियों के लिए ये लाभ का समय है, विद्यार्थियों के लिए बहुत शुभ समय है, साथ ही बुद्धिमान आप बने रहेंगे इस समय। यात्रा के योग है, महिलाओं के लिए भी यह समय आप के पक्ष में है, आप अपने मन के अनुसार इस दिन को व्यतीत कर सकती हैं। रुके हुए तमाम कार्य पूरे होंगे, शॉपिंग पर भी जा सकती हैं। 7 मार्च दोपहर के बाद अष्टम भाव का चंद्रमा आपको थोड़े से दर्द या परेशानी दे सकता है, क्योंकि यहाँ पर अष्टम भाव का चंद्रमा पारिवारिक अशांति देता है। क्रोध पर नियंत्रण रखिएगा और कार्यों में भी थोड़ी बहुत रुकावट आ सकती है। तो उपाय के तौर पर आपको करना है, जो भी दिन खराब हो तो रात में दूध ना पिएं और साथ ही साथ सिराहने पानी रखकर सोएं और केसर का तिलक लगाइए, इससे तमाम परेशानियां आपकी कम तो जरूर हो ही जाएगी। अगर हम ओवरऑल बात करें, यह सप्ताह आपके लिए उतार चढ़ाव भरा रहेगा और बड़ा भाई अचानक बीमार हो सकता है और इसके कारण आपकी सारी बचत भी खर्च हो सकती है। तो इन बातों का ध्यान में रखिएगा और इस ऐसी स्थिति में तनाव में मत आइए, क्योंकि सब कुछ जल्द ही ठीक हो जाएगा। और यहाँ पर आपको ससुराल पक्ष से वित्तीय सहायता मिल सकती है। आपको अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देना होगा, विशेष रूप से अपनी छाती और आसपास के इलाके को किसी प्रकार की तकलीफ महसूस आपको हो सकती है। तो इस समय आप बच्चों की पढ़ाई और कार्यस्थल से संबंधित काम को लेकर थोड़े से परेशान दिख सकते हैं। सितारे अनुकूल हैं।
थोड़े बहुत परेशानी है, पर आपको अपने बच्चों में सफलता आपको दिखेगी, जिसके कारण आपका भी मन प्रसन्न रहेगा। लव लाइफ की बात करें तो प्रेम जीवन में आपको आनंद मिलेगा। पंचम भाव का स्वामी बृहस्पति आपके चौथे भाव में है, जो प्रसन्नता का कारण बना हुआ है। इसका मतलब यदि आप अपने भविष्य के ससुराल वालों से मिलने या फिर प्रीतम को अपने माता पिता से मिलाना चाहते हैं तो उत्तम समय है। हम फिर मिलेंगे, धन्यवाद।